क्या महराष्ट में आज बिगडी बात बन जाएगी? क्या M.V.A की सीटो का बटवारा तै हो जाएगा? कोई फॉर्मूला निकल जाएगा? आज एक एहम बैठक होने बाली है, लेकिन अभी तक बात बन नहीं पाई है. और ऐसे में आज की मिटिंग काफी एहम हो जाती है. लेकिन प्रकाश अम्बेटकर जो की वन्चित पहुजन अगाडी के अध्यक्ष हैं, उनका एक बयान सामने आता है. जिसके बाद लग रहा है कि बात बन नहीं पाईगी, सीटो पर सहमती बन नहीं पाईगी, आप ये समझें कि लोगसभा चुनाब नजदीक है, दस मार्च के बाद कभी भी तारीखों का एलान हो सकता है, और महा विकास अगाडी में अभी तक कोई फॉर्मूला तै नहीं हुआ है, डील नहीं हो पाई है, बात नहीं बन पाई है, अब जितने भी दल हैं, महा विकास अगाडी जो एक बड़ी चुनावती के तौर पर खुद को पेश कर रहा था गटबंधन, वो अब तूटता हुआ जा रहा है, बिखराव तो देखने को मिल रहा है, लेकिन इतनी मिटिंग्स के बाद भी बात नहीं बन पाई है, और कहा ये जा रहा है कि जो आज बैठक होने वाली है, वो आखरी होने वाली है, अब इसमें आपको बताएं कि बंचित भोजन अगाडी ने 48 में से 27 सीटे तो प्रकाश अंबेटकर की पार्टी मांग रही है, बंचित भोजन अगाडी पार्टी ये मांग रही है, इसके अलावा अगर हम बात करें, कॉंग्रेस की, वो भी हम आपको बताते हैं, कॉंग्रेस ने 21 सीटों की मांग कर दी है, अब जो ये शिव सेना की उधव गुट की पार्टी है, 22 सीटे मांगी है, NCP ये 10 सीटे मांग रही है शरत पवार की पार्टी, और 40 सीटे हैं, तो कैस मतलब एक-दो सीटों पर ऐसा नहीं है, कि सहमती नहीं बन पाई है, ये तो 12 से 15 सीटे हैं, जिस पर अभी तक डील फाइनल नहीं हुई है, तो कब ये होगा, इसी को बीजेपी मुद्दा बना रही है, कि इनकी अपनी-अपनी महत्विकांशा है, ये जो पार्टी आ है, य जो कि वंचीत बहुजन अगाडी की अध्यक्षयों से पूछा गया कि क्या आप MBA का हिस्सा है, महराश तो महाविकास अगाडी का हिस्सा है, तो उन्होंने कहा कि मैं बताऊंगा पहले ये अपने मसले सुलचा ले, पहले इनकी बात फाइनल हो जाए, यानि कि वो देख रह उसके बाद वो अपने पत्ते खोलेंगे, तो ऐसे में प्रकाश अमवेट कर क्या महाविकास अगाडी के साथ जाएंगे, या फिर महाविकास अगाडी में ये तीनों दल रहेंगे, या फिर ये सभी साथ आएंगे, या फिर ये सभी दल, अलग-अलग लड़ेंगे, ये सा अब देखने को मिलता है, मिटिंग्स पर मिटिंग्स होती है, महत्वकान शाय सामने आती है, गटबंधन धर्म का पालन नहीं होता है, और इतनी जादा सीटों के डिमांड की जाती है, मैंने आपको बताया कि इसमें कितनी सीटे, कॉंगर्स की तरफ से 21 सीटे मांगी गई है, इसमें मैं आपको सीटे बताती हूँ कौन-कौन सी है, शिवसेरा ने जो सीटे मांगी है, राइगर है, कल्यार डॉम्बी वली है, मावल है, हिंगोली है, चत्रपाती संभाजी नगर है, अब देखना यह हुगा कि क्या आज डील फाइनल हो पाती है, क्या बात बन पाती है फिर इसके बाद हम चर्चा करेंगे